तो दोस्तों आँका स्वागत है डिश टेक्निकल प्रेंड में दोस्तों तो आज का हमारा नया एपिसोड है एपिसोड नुबर 4 दोस्तों हम कहरे हैं पोकवन इंडियन प्लैडिनम तो पिछले ही एपिसोड में हमने फाइनली अपने सेकिंड बे जीत लिया था उसके बाद ह है कि वहां पर एक प्रफेसर को बड़े पार्सल देना था प्रफेसर ओक को तो हमने वह पार्सल लेते हैं वहीं पर टीन स्ट्रीम आ जाती है हम उन्हें फाइन डिफिट कर देए दोस्तों को सिस्क्राइब कर जो किजिए कमेंट कीजिए आपको आज का पार्ट कैसा लगा इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलते हैं अच्छे लिए पशुरू करते हैं वीडियो को तो दोस्तों मैंने पूछता कि यह कौन से पोकीमोन है तो दोस्तों यह है शेल गोन तो सबसे पहले अंसर दिया है लक्षे भाई ने फिद यह सल्मान भाई ने फिद यह मैं टी एफफ में दोस्तों यह वो डी पोक्मिन हार फैन थे जिनने जवाब दे दोस्तों अगर आप डी पोक्मिन हार फैने तब यह जवाब दे पाओगे तो कुई वी स्क्रिम पे आने वाला है चलते हैं यहां से आगे की तरफ कि अब हमें अपना थर्ड बैज जीतना है और शाहिद यह बैज खोड़ा सा मुश्किल हो सकता है मुझे लग रहा है चलो बाकि देखते हैं कि यहां कौन से टाइप के मतलब पोक्मिन होने वाले हैं दोस्तों हम फाइनली वापस आ चुका सब्सक्राइन मैंने पांच से जादा बार यह से बचल किया था और विडियो काट जी बहुत जादा वट बन सकती थी मैद मैं जीत नहीं पा रहा था यार इसको लास्ट और हम इसको डिफीट करना बहुत ज्यादा मुश्किल था और इसके चकर में इतनी वर मेरा सेफिव अब मैं इस कोरान की पूरी कोष्ण को मेगा सेप्टाइल हमारे पास आ चुका है और शायर मेगा सेप्टाइल इस बहुत हमें जीतने में मदद करें को बाकि देखते हैं कि क्या होगा अगर हम इसे जल्दी जी जाएं तो जादा बैतर रहेगा तो इसको रहना बहुत मुश् करना थी ज्यादा बैतर रहेगा वह तो अब दुबारा बढ़ाते हैं कंबस कन को कुझे इसका मरता को फर्क पड़ेगा नहीं तो हमें यूज़ करना चीए पोश्चन जुन बसतारा ही पड़े हैं और देखते हैं क्या होगा बढ़े नहीं पर देखते हैं क्या होगा पर चुरो कंबस कन गया अब शेपल को बुलाते हैं दुबारा मेगा सब्टा इसके लिग करते हैं पर एक पर देखते हैं और यार फी डैमेज जादा हो गया चलो यह लास्ट वोक्रम रहे गया इसका और यहां पर पहले में लीग सिट करता हूं लो भाई इसने मारा मेगा सब कर दिया अब जो कुछ है सब वाट वाटल पर रहा है और मैं उसके काम बने मतलब फुरसा मेरे पास एक आइडिया साय है देखते हैं हम यूज करेंगे पोशन को जब तक इसकी सारी हम ड्रेन ना कर ले और देखते हैं कि अब तक चलता रहेगा सीन नहीं तो मुझी लगता एक थुड़ी से स्पी दे गई है ओ गाइस फाइनली हमने कर दिया इसको डिफीट और हमें मिल चुका है हमारा थर्ड बैक यह हुई ना बाद वोट वोट हो चुका है हमारा 25 का इसे रैपिट स्पिंग सिखा देते हैं और अब चलते हैं यहां से फाइनल लीडर हाड चु चलते हैं और हमें जल्दी रॉक्समेश मिल जागा यह है टीम 34 तो यह कौन सा टीम है भाई तो यह है शॉक वेव रख जाता हूं फिर चलो क्या कर सकते हैं अब दूसे चलते हैं बाहर की तरफ और मुझे ना बताना था कि जो रॉक्समेशना वह अभी तक मुझे मिला भी पर एक ऐसा पोकेमोन है जो 12-3 लेवल पर अपना रॉक्समेश चीख जाता है और वो पोकेमोन अपना देखाता हूं आपको जड़ा मतलब ठीक है वह हमारे लिए और उसको यूश करना ही पड़ेगा रॉक्समेश के लिए और अगर आपको यह चाहिए यतना मुझे याद मुझे कुछ नहीं मिला रॉक्समेश के बारे में कि मैले सिटी के लिए रॉक्समेश शो या ना हो पर मैंने ट्राइ किया और मुझे यह पास टॉक्मन में बहुत से पकड़े मैंने रॉक्टाइफ में शायद किसी को आता ना हो और उसमें सब चबसे लू लेवल में इसको वही रॉक्समेश आता था क्योंकि मुझे लगता रॉक्समेश के मिज़ूर आगे पड़ सकती है तो यह लोग भी हट नहीं रहे हैं यहां से तो देखे हैं कि तो कैसे इंट को लैटिस लॉटिस की मुझें की भी बात हो रही है हम और मैंने जड़ा हां एक मिनट मैंने ना जरा उस साइड को एक चीज़ देखी थी अपना खुल जाए यार कहा था हा यहां पहले कि इस ने की शब्लू शब्स ने लचेख था है आपके कीव सीटिय। वह हट जाए तो ज्यादा बैतर रहेगा चलो बाकी देख लेते हैं तो टीम स्क्रीम हटती है कि नहीं हटती है वह तो अभी हमें बात में जानने से पता लगा कर हम पहुंचेंगे रनिंग शूस नहीं मिली नहीं बहुत प्राबलम होड़ी विदाउट रनिंग शूस ओके त अधर दो बारा की यूज तो करना है या पर खतम हो भी तो मुझे बहुत प्रावल्म रगती है यह प्हटी मुझे पहली है उसे नहीं मुझे जानने है और इस बाद पर तो देखते हैं कि अब आगे कि साइड क्या होगा क्या सी न्हीं देख है यहां पर राक स्मेश करना पड़ना था में और अब आपको मैं बताई दिया कि रॉक्समेश कैसे करना है ये इसका खुद का टीम है तो कोशिश करना कि इसको मन नहीं डिलीट करना बैतर रहेगा क्योंकि अगर ये टीम डिलीट हो गया फिर नहीं इसको आएगा दुबारा जितना मुझे लगता है तो क हैस चलते हैं इसके उपर पहले रीपल लीउड़की के मूद में अगर हम बच बच कर जाएए ठीक हैं या 카ि या शाय वो नीचे की साइड ना हो जाने का रास्ता है मीबी चलो अब इससे बच-बच के दुबारा जाएंगे अगर इसके हाथ लगे तो यह फाइट कर लेगी थोड़ा सा बचे रहें तो ज्यादा बहतर है लो पकड़े गए तो गाइस मैंने कर दिया इसको डिफीट अब चल तो इस ओल्ड केव में क्या है बाई यहां पर टीम रॉक्ट के बंदें लुड़के होएं अरे यह कैसे खड़े रह गए फिर जातर इन्होंने मतलब पोक्मोन लुड़के होए थे और वो लोग खड़े रह गए मेरे सैप्टल की स्पीपी कम कर दी ने अच्छी खासी चलो लुड़के होए उसका बहुत है जो हमें मिला था म्यूजियम में कोग्रे ग्रोड़न को जगा दिया हुआ है वो इसको मतलब जारा पावर देने कोशिश करें कोग्रे ग्रोड़न देखते हैं क्या ओने वाला सीन और नो लगता है कुछ गलस अटैक करने वाला वह मतलब वह उपर जाने कोशिश करें गया मतलब इस बिल्डिंग मतलब इस ओल्ड केव से बाहर में कुछ नों को इसने दोनों को वेक कर दिया है ओकर लगता हमें भी बाहर चलना चाहिए ज्यादा बैतर रहेगा त्योंकि वह लोग तो अवेक हो चुके हैं शायद वह बाहर की साइड हमें मिल सकते हैं सिटी की साइड जितना मुझे लगता है बाकि देखते हैं अरे पोकमन आया यार तो गया सब चलते हैं यहां से बाहर की तरफ और इस ओल्ड केव को जल्दी हो सके खतम करते हैं कर टीम स्ट्री पर मैं देखना चाहता हूं कि इस साइड को ओनो यह फाइड करेगा यार सिद्धा उसके मुझे पास आ गया था ना या गलत सी नहीं है यह जहां पर यह कौन है भाई यह कौन सा निया बंदा है अच्छा इसका नाम येलो है उके भाई तो कुछ और चीज बताना यार यह स मिल गया था यह लोग को है ना मुझे नहीं पता इतना पर अब बस यहां पर फाइट का सीन ना बने जादा बैतर रहेगा एक मिनिट चलते हैं यहां सी रता सिटी और यह आगे में बी अरे एश स्टीव हेलो माइने मिस एश हो हमें पता है तुमाना मैं आश है बाई तो य पड़ने लपड़े राइकुजा आ गया यार यह हुई ना बात डाट वर से इंक्रेड़ेबर राइकुजा और इन सब को बचा लिया गया वो दोनों वापस जा चुके हैं और कोगरे ग्रोडेन ने से वह ठीक है अब वह उना से जा चुके हैं स्टीव के साथ यह मिस्टी यह में तो है नहीं है जब चलते हैं यहां से अंदर की तरफ और चलते हैं पोक्मेंट सेंटर करते हैं अच्पी फुल तो सब चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करो कमेंट करो आपको आज का यह पार्ट कैसा लागा सामजी इंस्ट्रागाम पर फॉलो करना मत भूलिए उसका लिंक आपको डिस्किप्शिन में मिल जगा थेंक्यू वाचिंग आर वीडियो